Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhashish. बहुत सारे लोग Options Buying के अंदर सक्सेसफुल होना चाहते हैं। मैं आपको तीन पॉइंटर बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, क्योंकि इनिशियल स्टेज में मैं खुद Options Buying करता था, फिर लेटर स्टेज में मैंने ऑप्शन सेलिंग किया। इतने लोग 2018-19 का वीडियो, 20 का वीडियो देखे होंगे, उनको पता होगा मैं एग्रेसिवली Options Buying भी करता था बीच बीच में, फिर फ्यूचर में ट्रेड किया, फिर ऑप्शन सेलिंग में आने लगा। मैं कुछ पॉइंटर्स बताऊंगा which is very important, जितने मैंने समझा है trading करियर के अंदर Options Buying के ऊपर, क्योंकि बहुत सारे लोग Options Buying करते हैं। Let's say कि नए सेटअप आपके पास है one is to two, one is to three, video भी अगर आप लोग देखोगे मनी मैनेजमेंट के ऊपर हो गया, लेकिन ओरिजिनल साइकोलॉजी आपको पता नहीं चलता, जिसके कारण कहीं ना कहीं लॉन्ग रन के अंदर Options Buying सक्सेसफुल नहीं हो पाता। तो चलिए मैं आपको स्क्रीन के ऊपर कुछ पॉइंट्स बताना चाहता हूँ किस तरीके से Options Buying में भी पैसा कमाया जाता है। ये मैंने 2020 में Alice blue में ट्रेड करता था, अभी वहाँ पे ट्रेड नहीं करता हूँ। उस टाइम पे मार्जिन मिलता था, फिर धीरे धीरे फ्यूचर में भी मार्जिन मिलता था, फिर ऑप्शन सेलिंग में शिफ्ट हुआ, तो थोड़ा वो अकाउंट ईजी रहता था। जितने लोग जीरो टू हीरो प्रोग्राम के होंगे, which is most important course, जितने लोग इनिशियल टाइम में ट्रेड करना चाहते हैं, क्योंकि साइकोलॉजी में बहुत सारे पॉइंट मैंने वहाँ पे कवर किए हैं और कुछ सेटअप भी हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग चेक कर सकते हो। अभी बस थोड़ा सा यहाँ पे कॉन्सेंट्रेट करो स्क्रीन के ऊपर, तो आपको समझ में आएगा किस तरीके से मैं बाइंग में भी पैसा बनाया था, फिर उसके बाद धीरे धीरे ऑप्शन सेलिंग में आया और कौन से फैक्टर्स के ऊपर आपको काम करना चाहिए। फर्स्ट थिंग, यहाँ पे अगर आप लोग स्क्रीन पे देख रहे होंगे, यहाँ पे zero three zero three twenty twenty आपको दिख रहा होगा, समवेयर अराउंड यहाँ पे लास्ट में one lakh eighty eight, somewhere around near about two lakh capital था। उसके बाद seven lakh, fifteen lakh, twenty three, twenty eight, तो टोटल यहाँ पे आपको सॉरी सेवन लाख समथिंग यहाँ पे बना। आ, फिर उसके बाद टेन लाख कैपिटल हुआ, फिर उसके बाद वन लाख फिफ्टी फाइव यहाँ पे बना टेन लाख कैपिटल, फिर उसके बाद दो लाख समथिंग प्रॉफिट हुआ, तेरह लाख कैपिटल हुआ, टू पॉइंट समथिंग, तो टोटल सिक्सटीन, तो वन लाख टू लाख से टोटल सिक्सटीन तक पहुंचा। कब तक? ये ग्यारह तारीख तक पहुंचा। उसके बाद लॉस हुआ नौ लाख। बहुत सारे लोग ये सर बहुत ज़्यादा लॉस हुआ, क्योंकि उस टाइम मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी था। तो अगर आप देखोगे कैपिटल मेरा एक दो लाख ही था और प्रॉफिट्स के ऊपर मुझे फोर्टी थर्टी परसेंट भी ड्रॉ डाउन हुआ है। उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है उसी जीरो टू हीरो कोर्स के अंदर, और बहुत सारे वीडियो यूट्यूब के अंदर भी आप देखे होंगे। जनरली मैं प्रॉफिट्स के ऊपर थोड़ा रिस्क लेना पसंद करता हूँ, सो that कि ना अकाउंट ग्रो हो पाए। उसके बाद फिर उसके बाद थर्टीन लाख का प्रॉफिट हुआ, ट्वेंटी लाख प्रॉफिट हुआ, फिर दो लाख ट्वेंटी थ्री हुआ, फिर ट्वेल्व लाख, फिर यहाँ पे दो लाख तीन लाख कुछ लॉस हुआ। ऐसे करके समय अराउंड फोर्टी नाइन लाख हम लोग का ट्वेंटी तारीख तक बन गया। उसके बाद देखेंगे दो तीन लाख का लॉस हुआ, फोर्टी सेवन बन गया, फिर तीन लाख का प्रॉफिट हुआ, फिर फिफ्टी हुआ, सात लाख का लॉस हुआ, छः लाख का प्रॉफिट हुआ, फोर्टी नाइन हुआ। उसके बाद यहाँ पे समय अराउंड ऑलमोस्ट दस लाख के आसपास कुछ प्रॉफिट हुआ है। फिर उसके बाद fifty seven, fifty eight, that means दो लाख से trading वन लाख एटी एट से स्टार्ट हुआ था, फिफ्टी सेवन ऑलमोस्ट दो लाख से सिक्सटी लाख हम लोग राउंड में ले लेते हैं, उतना तक प्रॉफिट हुआ। अभी मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्टर्स बताने वाला हूँ। That means option buyers भी पैसा कमा सकते हैं, नो डाउट। मैं भी खुद इसके अंदर ट्रेड करता था, फ्यूचर में भी ट्रेड करता था, क्योंकि मोमेंटम हम लोग को कैप्चर करना रहता था।
अभी जो मैं बताऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है। तो चलिए मैं आपको तीन फैक्टर्स बताता हूं जिसके ऊपर अगर आप लोग काम करोगे तो नो डाउट आपको Options Buying के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। फर्स्ट पॉइंट है स्क्रीन ऑन टाइम। देखिए एक पॉइंट ध्यान में रखो, एज Options buyer आपको ये समझना है कि नहीं you are planning for to trade momentum, क्योंकि अगर आप सही भी हो और आपके फेवर में सही टाइम पे अगर मोमेंटम ना रहा तो डेफिनेटली आपके अगेंस्ट में टाइम डीके होगा, थीटा डीके होगा, जिसको टाइम फैक्टर हम लोग बोलते हैं, और आप लोग लॉस करोगे। It's always better कि नहीं आपको मोमेंटम टाइमिंग करना पड़ेगा। That means screen on time बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप दिन भर ट्रेड करना पसंद करते हो, दिन भर आपको बाइंग करना है, तो नो डाउट आपको चांसेस आर वेरी हाई आप लॉसेस करोगे, क्योंकि 9 से 10 मोमेंटम रहेगा, उसके बाद थोड़ा साइडवेज रहेगा और एवरी कैंडल में थोड़ा मोमेंटम होने के बाद आपको लगेगा सपोर्ट ब्रेक हो रहा है, फिर आप एक्सपेक्ट करोगे हर एक कैंडल मोमेंटम होगा। इससे क्या होगा, आपने तीन ट्रेड ले चुके हैं, उसके अंदर लॉस हुआ, चौथा ट्रेड आपका प्रॉफिटेबल हुआ, लेकिन तीसरे तीन ट्रेड तक लॉसेस हो चुका था, ये फोर चौथा ट्रेड आपको कवर करके नहीं देगा। That means screen on time is very important in option buying. मैं आपको सजेस्ट करूंगा पहला वन आवर इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि पहले वन आवर में मोमेंटम रहता है, कुछ न्यूज आने वाला है, वन आवर में मोमेंटम रहेगा, लोगों को ट्रेड करना है, कुछ पोजीशन बनाना है, वीकेंड खत्म हो रहा है, नया स्टार्ट होगा तो मॉर्निंग आवर में मोमेंटम रहेगा। जो मिडिल पोर्शन रहता है टेन थर्टी से लेकर ट्वेल्व थर्टी, ये थोड़ा सा साइडवेज मार्केट रहता है और यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग फंसते हैं। और इन द एंड में जो ट्वेल्व थर्टी के बाद एक मोमेंटम रहता रहता है उसके ऊपर भी आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। जनरली मैं जब Options Buying करता था, मैं प्रैक्टिस करता था एक घंटा कभी मिस नहीं करना है। And second thing, expiry days पे थोड़ा सा मैं ज़्यादा फोकस करता था, क्योंकि अगर वहाँ पे मैं सही हो गया तो थीटा ज़्यादा, टाइम वैल्यू ज़्यादा रहता नहीं है एक्सपायरी में, तो डेफिनेटली अगर डायरेक्शनल मिल गया ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। अगर मैं आपको सजेस्ट करूं कि नहीं, अगर इमेजिन करो कि नहीं आपको Options Buying पसंद है, Options Buying करना है, तो हर दिन इंस्टेड ऑफ स्क्रीन के सामने आपको देखने से अच्छा है कि नहीं एक दिन ट्रेड करो, थर्सडे के दिन ट्रेड करो, सारे दिन का जो स्टॉप लॉस रहता है उसको एक दिन में आप फोकस कर सकते हो, एक दिन में उतना स्टॉप लॉस लेके ट्रेड कर सकते हो। अगर आप सही रहे डायरेक्शनल तो आपको ईजिली पैसा मिल सकता है। अगर ये आप नहीं कर सकते, इट्स ऑलवेज बेटर कि नहीं हर दिन एक घंटा प्रैक्टिस करो, एक घंटे के अंदर आपको ट्रेड फिनिश करना है तो आपको थोड़ा क्या होगा, ईजी होगा, क्योंकि हर बार आपको कुछ ना कुछ Options Buying में हो सकता है दस पॉइंट का मोमेंटम देखिए आप वहां पे जंप कर गए, मोमेंटम होगा करके फिर बीस तीस रुपए वो नीचे आ गया, स्लो एंड स्टडी मोमेंटम किया, टाइम थीटा डी के आ गया, फिर नीचे आ गया, फिर आपको लॉसेस होगा। इस तरीके से ट्रेड नहीं किया जाता। तो Options Buying जनरली मैं किस तरीके से पैसा बनाता था, मैं एक फिक्स टाइमिंग रखता था, मैक्सिमम एक्सपायरी डेज पे हो गया या मॉर्निंग आवर के अंदर। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। सेकंड पॉइंट Options Buying के अंदर, this point is very important, never regret. इसका मतलब क्या हो जाता है, जनरली क्या होता है जब हम लोग कुछ चीज़ें बाय करते हैं, राइट, Options Buying आप सौ रुपये में करो, दस रुपये में करो, पचास रुपये में करो, you never know the what is the target, exact target क्या होना चाहिए। दो सौ हो सकता है, चार सौ जा सकता है। आपने सौ रुपये में बेचा, फिर जब इन द एंड में कंप्यूटर स्क्रीन बंद किया पाँच सौ तक पहुंच गया है, फिर आपके माइंड में बार बार कैलकुलेशन चलता रहता है, मैं अगर इसको पाँच सौ तक रखता या फोर फिफ्टी तक रखता तो इतना पैसा मिल सकता था। इसके कारण क्या होता है, फिर आप फर्स्ट ट्रेड में सौ पॉइंट कमाए थे, नेक्स्ट ट्रेड जब आप करने जाते हो आपके माइंड में वो फिगर चलते रहते हैं, हाँ ये एक्सपायरी मुझे पाँच सौ रुपये मिला था या फिर पचास रुपये मिला था, नेक्स्ट एक्सपायरी में भी उतना पैसा मिले। आपको बस ये समझना है you are trading for a momentum. आपको ये नहीं पता है कि नहीं कितना पैसा आपको मिल सकता है, कहाँ तक मार्केट जा सकता है। आपने एंटर किए, आपको मोमेंटम मिला, आपने इन किए, फिर one is to two, one is to three आपको मिल गया, बंद करना है, क्योंकि आपको कभी नहीं पता चलेगा टारगेट कहाँ पे है। इसीलिए लोग अपना साइकोलॉजी इंटैक्ट नहीं रख पाते, क्योंकि they don't know the target, और बार बार उनके माइंड में कुछ ना कुछ फिगर चलते रहते हैं। आज तीन बजे से मोमेंटम हुआ, अगर मैं पचास रुपये में खरीदता तो ये डेढ़ सौ तक जाता, लेकिन आप ये टाइम फ्रेम में ट्रेड नहीं कर रहे हो, आप मॉर्निंग आवर में ट्रेड कर रहे हो। अगर आप दिन भर का एक्शन देखोगे तो definitely you will feel regret, फिर आपका साइकोलॉजी इशू होगा। तो इसको मैंने बहुत टाइम तक प्रैक्टिकल में आ, मतलब इन डिटेल्स में डिस्कशन किया था, इन डिटेल्स में मैंने इसको प्लान बनाया था कि नहीं मुझे रिग्रेट नहीं करना है, भले मार्केट थाउजेंड पॉइंट चला जाए लेकिन मुझे रिग्रेट नहीं करना है। मुझे मेरा सौ रुपये मिल गया या फिर वन इस टू थ्री मिल गया, डेढ़ सौ रुपये मिल गया, मैंने पचास रुपये में बाई किया था, मुझे वन इस टू थ्री चाहिए था, सौ रुपये मिल गया, मैं उतने में खुश हूँ। जिस दिन आप ये मान लोगे कि नहीं हाँ आपके हाथ में कुछ कंट्रोल नहीं है, आपको बस मिडिल पोर्शन लेके जाना है, क्योंकि क्या होता है जनरली ऑप्शन सेलिंग में ये फैक्टर नहीं आता। ऑप्शन सेलिंग लेट से तीन सौ रुपये में कोई शॉर्ट किया है, इमेजिन करो आउट ऑफ द मनी तीन सौ रुपये का शॉर्ट किया है, मार्केट थाउजेंड पॉइंट फॉलो हो गया, उसके फेवर में मार्केट गया, लेकिन उसको पता है उसको तीन सौ रुपये ही मिलने वाला है, तो उसको साइकोलॉजी इशू नहीं होगा, क्योंकि टारगेट इज ऑलरेडी डिफाइंड कि नहीं जीरो तक मुझे आने वाला है। लेकिन Options Buying में ये नहीं होता, आपने लेट्स इमेजिन तीन सौ रुपये का परचेस कर लिया और मार्केट थाउजेंड पॉइंट चला गया और आपका साइकोलॉजी काम नहीं करेगा, आप सौ रुपये में निकल गए हो, इन द एंड में जब थाउजेंड पॉइंट देखोगे आप तो आप डेफिनेटली वहां पे इशू आएगा। तो इसको आपको कंट्रोल करना है, इसके ऊपर आपको काम करना है। Never regret on option buying. जो स्क्रीन पे दिख रहा है वो आपके हाथ में नहीं आने वाला है, आपके हाथ में क्या आने वाला है, आप एक सर्टन टाइम फ्रेम फिक्स किए, उसके अंदर जो मोमेंटम आप कितना अच्छा एक घंटे के अंदर आप कितना मोमेंटम कैप्चर कर सकते हो, कोई भी चार्ट पैटर्न हो, कोई भी सेटअप के ऊपर काम कर रहे हो, अगर वो एक घंटे में परफॉर्म कर रहा है तो उतना ही मोमेंटम आपको कैप्चर करना है। होप ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझ गए तो हाफ काम आपका हो गया, आधा काम आपका हो गया। तो चलिए हम लोग लास्ट पॉइंट डिस्कशन करते हैं। लास्ट पॉइंट हो जाता है स्केलिंग अप एंड डाइवर्सिटी। ये बहुत ज़्यादा फैक्टर है जब आपको पैसा बनने लगेगा, राइट। मैं आपको बता रहा हूँ, इमेजिन करो Options Buying बहुत सारे लोग इसीलिए पसंद करते हैं क्योंकि उनको कम पैसे में ट्रेड करना मिल रहा है। इमेजिन करो कि नहीं आप जॉब बस इसीलिए कर रहे हो कि नहीं आपको बस एक सैलरी मिलता है। अगर बस इतना ही फैक्टर है तो डेफिनेटली आप लॉन्ग रन में कभी भी खुश नहीं रहोगे और फिर वो आप प्रॉब्लम कॉज करेगा, आपका जॉब हो गया या फिर trading हो गया। आप जॉब कर रहे हो, इमेजिन करो जॉब आपको अगर पसंद है तो डेफिनेटली आपको जॉब भी पसंद आने वाला है। सेम Options Buying आपको बाई हार्ट पसंद होना चाहिए। अगर आपको पसंद है तो डेफिनेटली कम पैसा हो ज़्यादा पैसा हो तो आपको समझ में आ गया कि नहीं आप किस तरीके से उसको यूटिलाइज कर सकते हो, तभी जाके आप option trading में सर्वाइव कर सकते हो। इसीलिए ऑप्शन सेलिंग में थोड़ा सा लोगों को इजी रहता है क्योंकि उन लोग जितना क्वांटिटी Options Buying में खरीद सकते हैं उतना क्वांटिटी सेलिंग नहीं कर सकते सेम अमाउंट के अंदर। तो जब आप कम क्वांटिटी हैंडल करते हो डेफिनेटली साइकोलॉजी थोड़ा सा इशू नहीं आता है क्योंकि क्वांटिटी दस पंद्रह रुपये ऊपर नीचे हुआ तो ज़्यादा आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन Options Buying के अंदर वो ड्रास्टिकली चेंज आ सकता है, क्योंकि आप सौ रुपये में बाई किए हो, पाँच हज़ार क्वांटिटी है, चालीस पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख का स्विंग अगर दिखेगा, अगर ये आप रेडी नहीं हो तो बहुत इफेक्ट होगा, क्योंकि आपने सोचा था ओवरनाइट आपको प्रॉफिट मिल जाएगा Options Buying में, एक दिन आया आपको मिल भी गया, लेकिन वो पैसे का करेंगे क्या, क्योंकि आपको पता ही नहीं है, आपने सौ रुपये में खरीदा था हज़ार क्वान्टिटी, अभी आप रेडी हो गए हो, पाँच हज़ार क्वान्टिटी तक प्रॉफिट आ गया है, पाँच दस लाख आपके अकाउंट में बन गया है, अभी आप क्या करोगे, आप पाँच हज़ार क्वांटिटी में अगर ट्रेड करोगे तो वहाँ से लॉसेस आना स्टार्ट होगा अगर आप मोमेंटम trading सही से प्रैक्टिस नहीं किए हो। तो ये तीन पॉइंट के ऊपर अगर आप लोग काम करोगे तो आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। कॉपी में लिख लो ये सारे तीन पॉइंट और इसी के ऊपर काम करो। पे पूरा प्लान हो जाना चाहिए कितना तक आप स्केल अप करना चाहते हो Options Buying को, कितना मोमेंटम में आपको ट्रेड करना है और कौन से एरिया के अंदर आपको फोकस करना है। मार्केट सौ रुपये का हज़ार चला जाए आपको फोकस नहीं करना है। मुझे याद है 2020 में मैंने बीस रुपये का ऑप्शन बाई किया था, 600 में मैंने बुक किया और वो 2100 में जाके क्लोज हुआ, क्योंकि मार्केट उतने फ्लो में मोमेंटम कर रहा था। अगर मैं वहाँ पर रिग्रेट करता तो उसके बाद का प्रॉफिट और नहीं मिलता। तो ये पॉइंट ध्यान में रखो, रिग्रेट करना नहीं है, मार्केट कहीं पर भी चला जाए बस आपको रेडी रहना है। आपके सेटअप के हिसाब से अगर मोमेंटम मिला है आपको कैच करना है। आपके टाइम फ्रेम के अंदर मोमेंटम अगर मार्केट में मिला है तो कैच करना है, नहीं मिला है स्टॉप लॉस देके फिर निकलना है, फिर नेक्स्ट डे। उसके बाद क्या हुआ आप लोग फिगर आउट नहीं कर सकते। आपका एक सेपरेट टाइम फ्रेम में आपका सेपरेट माइंडसेट है, आपका एक सेपरेट गोल है, तभी जाके आप सर्वाइव कर सकते हो Options Buying के अंदर। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.